तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung के मोबाइल की आपको टिप बताने वाला हूँ। उन टिप को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप अपने Samsung को स्पीड अप कर सकते हैं, या बोल सकते हैं आप अपने Samsung मोबाइल को फास्टली चला सकते हैं या स्मूथली अपने मोबाइल को रन कर सकते हैं। दोस्तों ये जो टिप बताने वाला हूँ, ये टिप मैंने खुद अपने मोबाइल में फॉलो कर रखा है। उसके बाद वहाँ पर मेरा मोबाइल स्पीडली या स्मूथली वर्क करता है। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझते हैं। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों सबसे पहले जो टिप बताने वाला हूँ, इसके लिए आपको करना क्या होगा, इसके लिए जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसका नाम है बैटरी एंड डिवाइस केयर का। ये सब मोबाइल में होता है, आपको इसके अंदर जाना है बैटरी एंड डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यहाँ थ्री डॉट्स का ऊपर ऑप्शन मिलता है। आपको देखेंगे आपको यहाँ थ्री डॉट्स का ऑप्शन मिल रहा होगा, आपको उसमें जाना है थ्री डॉट्स वाले में। थ्री डॉट्स में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर ऑटोमेशन पे। ये बहुत ही कमाल का फीचर है। आपको ऑटोमेशन पे जाने के बाद यहाँ पर आपको तीन या चार आपके मोबाइल में दिख रहे होंगे। यहाँ पर जो सबसे पहला ऑप्शन दिया गया ऑटो ऑप्टिमाइज डेली, आपको दिख रहा होगा। आपको इन दोनों को ऑन कर लेना है, ऑटो ऑप्टिमाइज डेली को और auto restart at set times, ये दोनों को आपको ऑन कर लेना है। अगर आप इसके अंदर जाएंगे ऑटो ऑप्टिमाइज डेली में तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, optimize your phone automatically once a day if close app of free memory is turn on, background app will be close but not your most recently used app. मतलब ये आप जैसा यूज़ करते हैं उसके हिसाब से अपने मोबाइल को बैकग्राउंड जो डेटा या बैकग्राउंड जो ऐप चल रही होगी उनको क्लोज करेगा, जिससे आपकी मोबाइल की जो रैम है वो स्पीडली चलेगी। बट ये काम कब करेगा, जिस टाइम आप सेट करेंगे। मोस्टली मैंने यहाँ पर टाइम सेट कर रखा है, या बोल सकते हैं बाय डिफॉल्ट यहाँ पर रात के तीन बजे आता है। मतलब कि अगर आप अपने मोबाइल को रात में अगर आप सो रहे होंगे तो ऑटोमेटिक वो ऑप्टिमाइज़ करेगा और रात में जितनी भी आपकी ऐप्स चल रही होंगी बैकग्राउंड में सब क्लोज कर देगा। आप चाहें तो यहाँ से टाइम चेंज कर सकते हैं, और अगर आप नहीं चाहते कि आपकी जो बैकग्राउंड की ऐप्स क्लोज हो तो आप उसको यहाँ से टिक हटा सकते हैं। बट आप इसको टिक करके रखेंगे तो डेफिनेटली आपके मोबाइल की स्पीड आपको बढ़ी हुई लगेगी। और उसके बाद जो नीचे एक और ऑप्शन है जो कि है ऑटो रीस्टार्ट का, ये बहुत ही कमाल का है। ये होता क्या है दोस्तों, अगर आप अपने मोबाइल को रीस्टार्ट नहीं करते हैं कभी भी या कंटिन्यू आप चलाते रहते हैं तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत ही काम का है। इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं कि आपकी जो मोबाइल की बैटरी, सॉरी, इस ऑप्शन को सेट करने के बाद आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं कि आपका मोबाइल ऑटो रिस्टार्ट कब हो, किस दिन होगा और कितने बजे होगा। मतलब कि यहाँ पर आप देख सकते हैं शेड्यूल कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट ये सेवन डे का शेड्यूल होता है। लाइक यहाँ पर मैंने संडे का शेड्यूल कर रखा है, वो भी रात के तीन बजे का। उससे होता क्या है दोस्तों, इससे होता क्या है, जितनी भी आपकी फालतू की जो ऐप्स रह जाती हैं, क्लोजिंग्स रह जाती हैं, कुछ आ, कुछ प्रोसेस जो बैकग्राउंड में चलती हैं, अगर मोबाइल रीस्टार्ट होता है तो पूरा स्टॉप हो जाता है। तो ये बहुत काम की रहता है। मैं तो कहता हूँ आपको दिन में एक बार या डे में एक बार आपने मोबाइल को रीस्टार्ट ज़रूर करना चाहिए, जिससे आपको खुद फ़र्क लगेगा कि आपका मोबाइल जो है स्मूथ चल रहा है। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वाली टिप मेरी क्यों कैसी लगी, क्योंकि ये टिप तो मुझे बहुत अच्छी लगती है। मैं अपना मोबाइल दिन में एक बार ज़रूर स्विच ऑफ सॉरी रीस्टार्ट ज़रूर करता हूँ।
तो दूसरी टिप यही होगी। तीसरी जो टिप बताने वाला हूँ दोस्तों वो भी बहुत ही काम का है। उसके लिए आपको करना क्या है, वापस सेटिंग पे आना है, वापस बैटरी एंड डिवाइस केयर पे जाना है। यहाँ पर आपको जाना है मेमोरी वाले ऑप्शन पे। मेमोरी वाला ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों ये देख रहे हैं, जैसे कि आपको दिख रहा होगा बैकग्राउंड में मेरे पास क्लियर बता रहा है नाउ 1.4 जीबी की मेरे पास बैकग्राउंड में प्रोसेस चल रही है। और अगर आप नीचे देखेंगे तो ये ऐप्स के नाम भी दिखा रहा है, इतनी रैम ये खा रहा है, Samsung इंटरनेट इतनी रैम खा रहा है, क्रोम इतनी रैम खा रहा है, ये सब चीज़ें आपको दिख रही है। आपको यहाँ पर क्या कर लेना है, क्लीन नाउ. जैसे आप इसको क्लीन करेंगे तो आपको खुद पता लग जाएगा कि आपके मोबाइल की स्पीड थोड़ी सी इंक्रीज हो गई, क्योंकि ये बैकग्राउंड में चलती ही रहती हैं। तो ये देख रहे हैं आप यहाँ पर मेमोरी में रैम फ्री हो गई है, तो आपको उसको भी कर लेना है। अगर आप चाहते हैं कोई ऐप बैकग्राउंड में रन करती रहे ईजिली तो आप उसको एक्लूड ऐप्स में जाके यहाँ पर डाल सकते हैं। तो आप उसको यहाँ से डाल देंगे तो बैकग्राउंड में ईजिली रन होती रहेगी। तो आप चाहें तो उसको भी यहाँ से क्लोज करके रखें तो इससे भी फ़र्क पड़ता है। उसके दोस्तों जो लास्ट टिप बताने वाला हूँ मैं आपको बता ज़रूर रहा हूँ, क्योंकि ये मैं वाली टिप यूज़ नहीं करता। मैं जो आपको मैंने पहले जो दो टिप बताई हैं, जो कि ऑटोमेशन की और आपको क्लियर मेमोरी की, उससे ही मेरा मोबाइल मैक्सिमम स्पीड में आ जाता है। पर ये लास्ट टिप इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग इस टिप्स के बारे में बताते हैं, तो मैं आपको ज़रूर बता रहा हूँ। तो उसको क्या करना है, उस टिप को कैसे यूज़ करना है, उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर अबाउट फोन में। अबाउट फोन में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे एंड जाना है आपको बिल्ट इन वर्जन पे। यहाँ पर आपको सेवन टाइम क्लिक करना है। वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। ये आपको पता होगा। डेवलपर ऑप्शन ऑन होने के बाद आपको यहाँ बाहर आएंगे, सेटिंग के नीचे सबसे नीचे डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उसके अंदर जाना है। उसके अंदर जाने के बाद आप यहाँ नीचे की तरफ ऊपर स्वाइप करेंगे। ऊपर स्वाइप करेंगे तो आपको यहाँ पर तीन से चार ऑप्शन मिलते हैं, उनको वहाँ से सेटिंग को चेंज कर लेना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पर आपको ड्राइंग वाले सेक्शन पे ये चार ऑप्शन मिलेंगे, जिसका नाम है, सॉरी तीन ऑप्शन मिलेंगे, जिसका नाम है window animation scale, transition animation scale और एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल। आपको दिख रहे होंगे। इन तीनों को आपको क्या करना है, 0.5 पे सेट कर देना है। आप चाहें तो ऑफ कर सकते हैं, बट ऑफ करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें इरिटेशन सी होगी, तो आप इसको 0.5 पे ही रखें, उससे भी आपकी काफ़ी हद तक जो उस मोबाइल की स्पीड है इंक्रीज़ हो जाएगी। तो आपको इन तीनों को 0.5 पे कर लेना है और आप देखेंगे आपकी मोबाइल की स्पीड बढ़ गई। दोस्तों ये जो टिप बताई जो कि मुझे बहुत अच्छी लगती है, उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या हो सके तो आप मेरे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मैं जल्द से जल्द टेन के तक पहुँच सकूँ। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।